आप देखरें एक्जामजी चैनल, यहाँ पर आपको मिलेगा राजस्थान अध्यान जिसे आप हमारा राजस्थान कहते हैं 6-12 सिर्फ और सिर्फ बुक कुछ भी एक्स्टा नॉलेज नहीं, इवन मेरी भी नॉलेज नहीं आप पढ़ने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आदा गयान हमेशा हानी करक होता है, तो पूरी वीडियो ज़रूर देखेगा चप्टर का नेम है ग्रामीन वे शहरी प्रशासन, और इससे पहले हमने फर्स्ट से लेकिस एट तक पूरी जो सीरीज है, उसको कर ली है, प्लास एट की, चाप्टर वान टू चाप्टर एट, प्लीज आप उसको जुरूर देखेगा तो ग्रामीन और शहरी प्रशासन में फर्क क्या है, तो इसके लिए सबसे पहले एक पैराग्राफ दे रहा है, जिसमें बच्चे एक दूसरे से बात कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि 18 वर्श की आयू होने पर क्या होगा, ठीक है, तो वो कहते हैं कि आपका मत्दाता सूच में नाम आपको जड़वाना ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि मत्दान देना ज़रूरी है, इसे में कुछ ऐसी बात होती कि क्या फाइदा होगा, तो हम यह सारा इंट्रोडक्शन करवाया है, ठीक है, लेकिन अक्चल में बात यहां से स्टार्ट होती है, कि हमारा जो पूर हर्ड समीधान संशोधन में एक विदेहिक पास हुआ था, पंचायती राजवयवस्था का, ग्यारवी अनुसूची थी, और त्रीस तरिये धान्चे को 29 कारियों काइन में उलेक किया गया था, ठीक है, अब क्वेस्चन यहां कि त्रीस तरिया मतलब क्या है, तो पहला है ज जिला परिशद में जिला प्रमुक, मुख्या, करेकरि, अधिकारी, पंचाय समीधी में परधान, खंड विकास अधिकारी और ग्राम पंचायत में सरपंच, ग्राम विकास अधिकारी, तो यह पूरा 31 तरिये धान्चाए, इसको 2 pages मेंनों ने समझाया है, मैं आपके सामने इसको रखरी हूँ, में-में बात यह है कि जिला परिश्यद में क्या होता है, स्थानिया आवशक्ता वगरा का ध्यान रखते हैं, और अंतिम यूजन तियार करवाते हैं, सभा बैठक का परिवेक्शन होते हैं, पंचाय समीती में पंचायती रजकार्या करते हैं, और दस्या का बनवाते हैं, ग्राम पंचायत में सवच्छता पेजल इन सब का ध्यान रखते हैं, मलई का कारेक्रम, सावजनिक, वित्रन, प्रिणाली, ग्रामीन, सडक का रख रखाओ, यह जिला परिश्यद है, यह पंचाय समीती और उनकी निदियों का अंतरन करते हैं, ठीक जिला परिश्यद, यह पंचायत और ग्राम पंचायत यह सभी के बार में आपको सामने दे रखा हैं, ग्रामीन शित्रों में जनता की शिकायतों को दूर करते हैं, प्रात्मिक शिक्षा की गुमत्ता की और सुनिशित्ता रखते हैं, फिर पंचाय समीती की जो बैठके हैं, थालता है, उनका निर्णे है, कारेस्थल, यसे हम ध्यान रखते हैं, और लास्ट में ये जनम मृत्यY, ये सारा हम बात करें, ग्राम पंचायत का, सबसे पहले जिला परिशल, फिर पंचायत समेथी और फिर ग्राम पंचायत है, ठीक है, ठीक है, तो ये जनम रिट्श। पर ग्राम पंचायद क्या होता है? लोक्तंतो की प्रद्थमीकाई इसको माना जाता है वाड पर ऊप सर्पंच सर्पंच इसमें कारे करते हैं। राजे चुनाय एक दोर्रह चेंज़ा रlaई चयाता है कारेकाल इसमें पांच वर्श जुभी सर्पंच बनती हैं ठीक है है। इसको सरपंच को विश्वास परस्ताव से हटाया जा सकता है ग्राम पंचायत में सचिव भी होते हैं जो कारे कारी जो आगस वगरा करे गोर रखते हैं और ग्राम पंचायत के परतेकमा कम से कम दो बैठके होनी आफशिक होती है बात करेंगे पंचायत समीती की तो ये ग्राम पंचाद और जिला परिशत को जोडने वाली एक कड़ी मानी जाती है चोटे-चोटे विकास खंडों में इसको करते हैं इसमें विभाजत और इसमें नियूनतम 25 वर्ष का होना जरूरी होता है किसी भी बन जाय समिती का सबस्या बनने के लिए परधान उपरधान जो होते हैं वो इसे कारे रिलेटरबल करते हैं खंड विकास खंडों सदिकारी जिसको ब्लोग, वीडियो, ओफिस अपने नाम सुना होगा तो उसका भी कारेकल पांच रश का होता है अब है जिला परिशत जिला परिशत में क्या है कि शेट रस की संस्था मान जाती है प्रधे एक जिले में वार्ड बनाये जाते हैं इन वार्डों में से एक-एक चनावित एक सिदस्य है जैसे पार्शत आप बोलते हो तो उसको चुन लिया जाता है यह जो पार्शत है यह अपने सारे जो भी लोकालिटी है उसके बारे में आगे रिपोर्ट बना के देता होता है कोई नीड है तो बताता है जिला परमुक उप जिला परमुक का यह चुनाव करते हैं जिला परिशद के जो भी निर्वाज़े सदर से होते हैं इस तरह एक सरकार बन जाती है अब आयके स्रोथ के ग्राम पंचायत में भवन कर वाहन कर यह सारे कर ले लेते हैं पंचाय समीति में इस्थानी शुल्क परियोजनावं से आ जाते हैं जिला परिशद में अनुदान पंचाय समीतियां वसूलियां राजस्व सरकारी गैर सरकारी ये सारे इसमें आ जाते हैं ठीक है अब नेक्स जिसमें बात है ग्राम सबागी तो ग्राम सबागी तो ग्राम सबागी तो ग्राम सबागी राजस्व ग्राम जो होता है उसमें ये बैठके बुलाते हैं बताता होते हैं इसमें भी हर तीन मेने मे ग्राम सबागी एक बैठक बुलाने अवशक है आम तोर पर ये जो में दिवस होते हैं जैसे 26 जनवरी, एक मैई, 15 अगर्ज, 2 अक्टूबर, नैशनल जो भी डेज होते हैं उसमें ये बला सकते हैं वैसे पंचायत का मुख्या जब चाय बैठकाई वजित कर सकते हैं उसके बाद है ग्राम नैयले तो इसमें क्या होता है एक 2008 जो ग्राम नैयले का था उसमें ग्राम नैयलो की स्थापना की गई जैपुर जीने में बसी में ये सबसे पहला ग्राम नैयले खुला गया था तो ऐसे questions directly पूछ लेते कि कहां खुला गया था अब नगरिया पर शासिन की बाद में यहां पे सारे एक स्टोरी सी बनाई हुई है और इसमें यही है कि वार्ड और ये मद्दाता क्या होते हैं प्रतिनेदी पारशद क्या काम करते हैं तो सडक, पेजल यह सारे जो काम है नगर-निगम, नगर-परिशदों में यही काम होते हैं ठीक है जिक है स्वच्चता का ध्यान रखते है आपके वार्ड पारशद और यही सारे मिलकर एक main वारड पारशद को धूड लेते हैं नगर निगम, नगर परिशत और नगर पालिका ये शैरी शासन के तीन वाग होते हैं जहां 5 लाग से जाद है जंता और 15,000 से 1 लाग के बीच तक जहां पर जंता होते हैं वहां नगर पालिका बोड बनाए जाते हैं ठीक है और इसी तरह से 1 लाग से 5 लाग वहां नगर पॉर्ड की उपादी देती है ये नगर निगम का अध्यक्ष महापूर नगर परीशित का सभापती और नगर पालिकागा नगर पालिका देक्ष चोहत्ता में समिदाशन शुर्दन में ये शैरी संस्ताओं को बनाया गया एक तहई वाड महिलाओं के लिए रक्षित कर दिया है कि अगर आपके पास टाइम है या वैसे हैं तो रक्षार ओपन स्टेडियम वाचनाले बुस्तकले मेले बगरा योजित करवाना अवारा पश्यू तो स्वैच्छिक इच्छा से तो शायद ही कहीं काम होते हैं लेकिन ये जो अनिवारे हैं वो करने ही बढ़ते हैं ठीक ह अब वापस से यही एक स्टोरी स्टाट होगे कि हमारे वाचनाले पुस्तकले यह इसका कैसे रक्रखा होता है खौन करता है इसमें ठीक है और इसका रक्रखा फिर करता को न तो यह जो बातें हैं यहां पर इनों ने बताया कि कैसे कर वगरा लेके वे बिन्शुल कर लगा क करते हैं यहीं संसाइं फिर यानि कि शेहर का पैसा शेहर में ही लग जाता है ठीक है तो अब बात है यहां पर शब्दावली की भूरा जस्व यानि की जो भूमी के लिए प्रयोग में लगता कर सार्वनी करें जो सब के लिए पेजन पीने यूग पाने अब भ्यास प्रशन आपके लिए नगरिय स्वश्यासन के इकाई कौन सी है तो आपके सामने यह चार उप्शन है जरूर किजिए यह पंचाइती रजविवस्ता को अपनाया कब था किस इंशोधन में नगर निकम वाड़ पर दिनीधी कौन क्या कहलाते है परिशत के अदक्ष को क्या कहलाते है यह मुख्या आपके लिए यह सारी mcq form में कैसे भी question बनके आ सकते हैं ठीक है एक एक question का करना बहुत ज़रूर है हम बाग की books को उठाते हैं लेकिन जहां से आने है question वो नहीं उठाते हैं कई तो series को पूरा ही नहीं कर पाते हैं आप अब तक यह video देख रहे हैं तो thank you so much you are on the way this video is very much important next video please do watch अगर आप यहां तक अब तक आ चुके हैं तो congratulations आप पढ़ने की रापर चल चुके हैं बस उमीद है कि आप यह सारी series पूरी करेंगे चाहे खुद से करें चाहे हमारे चैनल के थ्रू करें पढ़ना जरूर है राजस्तान अधियान most important है 6-7 राजस्तान हमने कर लिया है अब हम कर रहे हैं क्लास 8th, 9th, 10th, 11th and 12th लिंक आपको comment section में मिल जाएगा बस पढ़ते रहे हैं आगे बढ़ते रहे हैं और job लग के दिखाए है थैंक्यू सो मच